हाई दोस्तों नमस्कार हमरा नयवलाक में आपका स्वागत है असा है आप लोगी जहां होंगे अच्छे से होंगे अपने परिवार के साथ खुस होंगे कुसल से होंगे आईए दोस्तों कुछ रोचक बाते जो हैं हमारे जिहान में आया है और मैं आपके समक्च रख रहा हूँ चलिए दोस्तों सुरू करते हैं परस्थितियां बदलने लगी परस्थितियां बदलने लगी क्या है सन 1911 का बरस्थ भारतिय राष्ट के इतिहास में महत्वपुनुव अस्थान रखता है 6 साल पहले वाइस राय लाड करजन ने बंगाल का विभाजन किया था इस विभाजन ने भारत राष्ट को जख जोर को रख दिया वाइस राय के फैसले से लोगों में इतना रोस फैला कि अंग्रेजी माल का बहिसकार कर दिये लोगों ने विशेशकर इंग्लेंड के बने कपड़ों का बहिसकार करने लगें इन ही दिनों बंदे मात्रम का उद्गोस किया जाने लगा भारत को मात्र भूम और मा का रूप में पूजने लगें लोगों उसे अंग्रेजी दास्ता के बंधनों से मुक्त कराने के लिए जन चेतना जगाई गई सरकार को अंदोलन सही नहीं हुआ तो उसने फूटडालने सरकार का जो है अंदोलन सहीं नहीं लगा ब्रतास नहीं हुआ अंग्रेजों को तो उसने कहा किया कि फूट मैं और दमन करने की नित्यपना आई आंदोलन में भाग लेने वालों को जुर्माना देना पड़ा शुबधाओं से बंचित कर दिया गया नौकरी आद में रुकावट आदी के नीत अपनाई गई फिर भी आंदोलन नहीं रुका दोस्तों ये थे परुष ये थी हमारे समाज के लोग ये थे हमारे हिंदुस्तान लूग अंवकरी अपना देखा उन्णोनीं देश के प्रति प्रती अपने समर्पित कर दिया था उन्हों को भूधा शताया लुकैर से बंचित रहा गए जो बन सश्ष्ट विरोध और करांतिकारी गद्विधियां शुरू हो गई जन भावनाओं के आगे सरकार को जुकना पड़ा सन 1911 में आखिरकार बंगाल का विभाजन रद कर दिया गिया इतिहासकार रमेश्चंद मजुंदार लिखते हैं कि भारतिय जनता ने पहली बार प्रवल प्रतिरोध की भावना ब्यक्त की उन दिनों भारत के विभिन भागों में जिस तरह गुप्त समतियां बनने लगी और सक्री होने लगी थी उसका असपश्ट उदेश्य अंग्रेजी राज को उखार ठेकना था नौक्योल बंगाल में बल्कि पंजाब मदराज जैसे दुरवर्ती प्रांतों में भी गहरी असांत की आम हालत थी सरकार की कोठोर करवाईयां भी करांतकारियों को रोप नहीं से था वह उबाल बंग भंग को वापस लेने के सिवाए किसी और कदम से थामने वाला नहीं था दिसंबर उनई स्वेगार में दिल्ली के दरबार के समय समराट जार्ज पंचम और महरानी ने बंगाल विभाजन को रुरद कर दिया दोस्तों ये था एकता ये थी हमारी संप्रवता ये था हमारा गवरव जो देश के प्रति हमारे जो पुराने भुजुर्गलों थे उन्होंने संकल्प किया और आजादी संगठित करके रखे इस हिंदुस्तान को किसी भी हालत में एकता को जुकने नहीं दिया उसमें कोई धर्म का वो नहीं था कि यह धर्म है यह धर्म है धर्म का कोई बंधन नहीं था सब एक जूट थे सब एक मत थे सिर्फ हिंदुस्तानी थे आज वाइसराल जो अंग्रेज थे उनको जुकना पड़ा और बंगाल विभाजन का जो उनका कारेक्रम था उनको रद करना पड़ा तो यह थी हमारी आज की कहान विपरीत हुआ अनकुल दोस्तों बीपरीत हुआ अनकुल दिल्ली दरबार की दुसरी घोषणा में भारत की राजधानी कलकत्ता से देखी दोस्तों पहले भारत की राजधानी कहां था दिल्ली नहीं था पहले भारत की राजधानी कलकत्ता होता था भारत की राजधानी कहां था कलकत्ता था भारत की राजधानी कलकत्ता से बदल कर दिल्ली ल बाल थोड़ा ठंडा हुआ उसी तरह 20 फोटक रूप लेता जाता तो संभव था कि स्वतन्त चेतना जगाने का काम बर्सों तक प्रभाव साली धंग से नहीं चलता कि अंग्रेश सरकार को यह लाब हुआ कि वह जन आक्रोष का तुरंत सिकार होने से बच गई इस फैसले में मुख्य भूमका रखने वाले वाइस राय लाड हार्डिंग्ज की हाला कि अलोचना हुई थी वहां के अंग्रेश अधिकारियों और बिटेन के लोगों ने उसे खूब बुरा भला कहा लेकिन समय ने सिध कर दिया कि उसका फैसला सही था तीन साल बाद पहला विश्व जुद छड़ी गया भारत के राजा महराजाओं और समाज के सेष्ट बर्ग ने अंग्रेशों का खुल कर साथ दिया जुद समाप्त होने के बाद अंग्रेश सरकार अपने कई वायदों से मुकर गई लेकिन भारतिय समाज में आत्म विश्वास और जागरण की जो लहर उत्पन हुई थी वह निरंतर तिव्र होती गई 1111 की राजिनाइति घट्राएं भारत की भावी दिशात्य करने वाली हल्चले थी उस बर्ष को देश का भविश निश्चय करने वाला वर्ष भी कहा जाता था समाजिक और संस्कित द्रिष्ट से भी उन्दीनों कई महत्य पुन गत्विद्या चल रही थे उस बर्ष भारतिय धर्म और अध्यात्म की एक क्या बरते के महत्य प्रणाश्था को नई अभिव्यक्त मिली नव जागरण के उस दौर में राजा राम मुहान राय केशव चंद महर्शी देवेंदर ना ठाकूर महादेव गोविंद रनाडे गोपाल कृष्ण गोखले लोक माने तिलक आधि चिंतक और नेता भारत के स्वनिम अतित और अतिरिक बैभाव का साच्छात करा रह थे मैडम वेल वाट असकी करनल अलकाट एनी विसेंट आध इरोपिय विद्वान भारतिया ध्यान के गीत गार है थे स्वामी विवेकानन ने पश्ची में भारतिय धर्म संस्क्रीत का जो विजय उधोस किया था उसकी गूंज इन विवित्यों की बाड़ी और कर्म में सुनाई देती थी कि यह था दोस्तों आज का अच्छा लगा हो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों नेक्ट पार्ट इसके बाद जो है हम आपके समुक्ष कल प्रस्तुत करेंगे तब तक के लिए नमस्ते जय हिंद जय भारत दोस्तों आप जहां रहिए खुश रहिए भगवान आपको अश्री बात देते रहें भगवान आपको कुशल से रखें यह हमारी कामना है जय हिन